असलाम लेकुम स्टुडेंट आज हमारा टॉपिक है एस्टिमेशन का और कॉन्फिडेंस इंटर्वल फॉर पॉपॉलेशन मीन वें सिग्मा अनौन जब हमारे पास पॉपॉलेशन का वेरियंस गिवन नहीं होता हम लोगों ने कॉन्फिडेंस इंटर्वल फाइंड आउट क इसप्सालिशन का ही स्ट्रेशन का ही स्ट्रेशन है 680. find the 90% confidence interval estimate for mu the average number of vehicle per day अब हम लोगों ने find करना है 95% confidence interval estimate for mu mu population mean the average number of vehicles per day कि कितनी traffic जो है वो per day गुजरती है उस breeze के उपर से तो हमारे पास question में given है जी देखें आप लोग कि हमारे पास question में क्या क्या given है a random sample of 64 सबसे पहले sample की ददाद कितनी है 64 given x bar हमारे पास given है sample का mean जो है वो है 5410 and sample का standard deviation जिसको s से denote करते हैं वो है 680 find 90% confidence interval हम लोगों ने 90% confidence interval for population mean mu find out करना है हमारे पास इसको find करने का formula होता है x bar plus minus z alpha over 2 standard deviation divided by under root n x bar हमारे पास given है जो के है 5410 plus minus z alpha over 2 alpha ये 95% confidence interval means 1 minus alpha is equal to 90 divided by 100 क्या हो जाएगा 0.00 हम लोगों ने करना है 90 divided by 100 तो हमारे पास आ गया 0.9 1 minus alpha कितना है 0.9 तो alpha हमारे पास क्या होगा alpha को उदर ले जाए इस वाली value को इदर ले जाए तो यह 1 minus 0.9 तो alpha हमारे पास हो जाएगा 1 minus 0.9 जो के होता है 0.1 एलफा क्या आ गया 0.1 divided by 2 standard deviation sample का हमारे पास है 680 divided by n कितना था 64 ठीक हो गया अब next हम चलेंगे जी 0.1 को 2 पे divide करेंगे जी तो यह answer आजेगा 0.05 जी 0.05 68 680 divided by 64 का अंडर रूट लेंगे अंडर रूट 64 तो answer हमारे पास आ गया जी 8 अब 5410 प्लस माइनस जी 0.05 की value हम लोग table से देखेंगे तेबल से हम लोग जी 0.05 देखें यह confidence interval दिये गया है हमारा था 0.90 जब हमने alpha over 2 कर दिया तो हमारे पास आ गया 0.05 0.05 जी alpha over 2 0.05 की value होती है 1.645 1.645 मैं यह जी की जो values हैं different levels पे जैसे के जी alpha over 2 mean z 0.01, z 0.05 and z 0.025 यह values मैं नीचे description में देदूँगी कि आप question करते वक्त आप लोगों को problem ना हो further यह आप लोग जी का table net से भी देख सकते हैं book में से भी देख सकते हैं easily 1.645 इसकी value है further हम इसको simplify करेंगे 680 divided by 8 हमारे पास answer आ जाता है है जी 85 यह से multiply हो रहा है 5410 plus minus 1.645 multiply by 85 हमारे पास answer आ गया जी 139.825 अब हमारे पास चुकि plus minus है एक दफा इस value में से इस value को minus करेंगे एक दफा इस value के साथ इसको plus करेंगे 5410 minus 139.825 हमारे पास answer आ गया जी 5270.175 इसको plus करेंगे 5410 plus 139.825 हमारे पास answer आ गया 5549.825 इस तरह यह हमारे पास confidence interval आ गया for population mean कि हमारा जो population का mean है वो इन दो values के दरम्यान लाए कर रहा है कितने percent confidence है हमें 90% confidence है Thank you Thank you